हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ स्नेहल, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे Bruxism के बारे में। उसको टीथ ग्राइंडिंग भी बोलते हैं और हिंदी में उसको दांत किटकिटाना या दांत चबाना या दांत पीसना ऐसे भी बोलते हैं। मोस्टली ये जो रहता है Bruxism, ये नाइट टाइम में होता है। अगर हम मतलब और वो हम जब अनकॉन्शियस स्टेट में होते हैं, जैसे हम रात में नींद लेते हैं लेकिन कभी-कभी हमारी नींद प्रॉपर नहीं होती या बीच-बीच में खुल जाती है, तभी हमें बोलते हैं हमारे फैमिली मेम्बर्स कि तुम तो दांत चबा रहे थे या तुम्हारे दांत से कुछ ऐसा आवाज़ आ रहा था, तो उसी को टीथ ग्राइंडिंग या Bruxism बोलते हैं। तो जो Bruxism है उसको मतलब वो एडल्ट्स में और किड्स में दोनों में ही होता है। और जो एडल्ट्स में होता है उसके रीज़न ये रहता है कि कुछ कुछ लोग स्मोकिंग करते हैं और अल्कोहल लेते हैं, और एक तीसरा टाइप है जो स्ट्रेस लेते हैं बहुत, या उनको एंग्जाइटी रहती है, या उनको साइकेट्री की मेडिसिन शुरू रहती है, उन सभी लोगों को टीथ ग्राइंडिंग की प्रॉब्लम हो टीथ ग्राइंडिंग कुछ कुछ लोगों को उसकी आदत लग जाती है या कुछ कुछ लोगों को कभी-कभी होता है, उन लोगों को कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
बोलते हैं
लेकिन जो लोग हमेशा करते हैं उन्हें टीथ ग्राइंडिंग की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। जो टीथ ग्राइंडिंग की जो प्रॉब्लम रहती है उससे उससे अपना जो इनामल टीथ का जो इनामल रहता रहता है वो पूरा घिस जाता है और सेंसिटिविटी होने के ज़्यादा चांस रहते हैं। और उसमें जॉब, ये जो जॉ पेन है, ये जॉ पेन भी होता है, कभी फेस पेन भी होता है और धीरे धीरे हेडेक भी शुरू हो जाता है। ये इसीलिए टीथ ग्राइंडिंग अच्छे से मतलब जो भी इसका treatment है वो करना चाहिए। और जो सेम प्रॉब्लम किड्स में भी होती है, किड्स रहते हैं बच्चे में भी उनको कभी-कभी सेपरेशन एंजाइटी होती है या उनको कुछ चीज़ का डर लगता है, उन्होंने कुछ टीवी पे सपोज़ देख लिया और रात को उसको उनको अच्छे से नींद नहीं आती, तभी भी वो अपना दांत चबाते हैं।
और जो उन्होंने
या उनको कोई हेल्थ इशू है, उनको उनकी कोई मेडिसिन शुरू है, कभी क्या होता है कि बच्चों में कोई मेडिसिन शुरू रहती है, उसी की वजह से भी हमको टीथ उनको टीथ ग्राइंडिंग हो जाती है। कुछ कुछ लोगों को ये कभी-कभी ही होता है, मतलब रोज़ टीथ ग्राइंडिंग नहीं होता।
हो सक
उन लोगों ने अच्छे से रात को सोना, वार्म बाथ लेनी चाहिए और अच्छे सा म्यूज़िक अच्छा सा म्यूज़िक सुनना चाहिए ताकि उनको अच्छे से स्लीप आए और बिना टेंशन लेके सोना चाहिए। जो लोग मोस्टली रात को टेंस रहते हैं और टेंशन लेके ही सोते हैं उनको टीथ ग्राइंडिंग का प्रॉब्लम होता है। और मतलब जिनको टीथ ग्राइंडिंग रोज़ उनको फिर भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है, उनको रोज़ टीथ ग्राइंडिंग हो रही है, तो उन्होंने एक डेंटिस्ट के पास विज़िट करना चाहिए। फिर वो उनको माउथ गार्ड देंगे। माउथ गार्ड एक ऐसा रहता है कि वो प्लास्टिक का एक मटेरियल रहता है जो ऊपर वाले जॉ या नीचे वाले जॉ टीथ को लगा, ऊपर या नीचे वाले टीथ को वो लगा देते हैं। वो कस्टमाइज़ हमको करना पड़ता है। लगाने के बाद वो आपके टीथ को ज़्यादा प्रेशर आने की वजह से या घिसने की वजह से बचाता है।
एक माउथ गार्ड उसका ये treatment है और कुछ कुछ पेशेंट को मसल रिलैक्सेंट दिए जाते हैं ताकि उनका मसल्स जो जो है वो रिलैक्स रहे। बस यही है। मतलब वैसे तो Bruxism मतलब टीथ ग्राइंडिंग को इतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता या उसकी उसके बारे में ज़्यादा लोगों को नहीं पता रहता है, लेकिन उसके लिए मतलब उसका अवेयरनेस रहना चाहिए ताकि हमारे जो दांत है वो बचे या उनका इनामल घिसने से बचे। Thank you.